जो बयान आपने दिया था एक बोटी-बोटी प्रधानमंत्री को लेकर जो बयान दिया थो वोड़ी है बहुत दिन हो गया इस बयान को कब तक भी किस्टरर हो गया आप आपको इमरान का बयान दिखाई देता है आपको पाल्लेमेंट के अंदर कड़े हो करके नर्मिश बिदूरी की गाली नीन जराती जो लोगतंत्र के मंदिर में लोगतंत्र की दजिया उड़ाते मैं एक बात के लिए 50 बार मावी मांग चुका हूँ आप उस मावी को दिखाना नहीं चाहते लेकिन बार बार एक चीज़ को गुमात कर मैंने वो बयान नहीं दिया था वो बंद कमरे के अंदर आपस की बात चीत ती जिसे लोगों ने परचारित कर दिया यूपी के पॉपलर नेता इमरान मसूद एक बार फिर से कॉंग्रेस पार्टी में शामिल हो गए हैं हमारे साथ हैं महबबत की दुकान राहूल गांधी बार बार कहते हैं अब उसमें अब शामिल हो गए यह फैसला क्यूँ किया समाजवादी पार्टी में गए बार फिर कॉंग्रेस में आ गए उस नफरत से देश चल नहीं सकता है राहूल जी परियास किया रायो जी के बाद मैं समझता हूँ सभी लोगों को रायोल जी के हाथों को मस्बूत करना चाहिए तो जो बयान आपने दिया था एक बोटी-बोटी प्रधानमंत्री को लेकर जो बयान दिया था है आपने कहा कि पारल्यामेंड में भी किसी को उस तरह का बयान नहीं देना चाहिए और आपने बयान पर माफी मंग ले और आपने ऐसा बयान नहीं दिया था लेकिन अब आप कॉंगरेस में शामिल हुएं किस वज़ा से क्या यूपी में कॉंगरेस मजबूत हो रही है क्योंकि इंडिया अलाइंस में समाजवादी पार्टी और समाजवादी पार्टी में भी आप थे देखें कॉंग्रेस मस्बूत हो रही है पूरे देश के अंदर और देश में कॉंग्रेस मस्बूती कॉंग्रेस इंडिया गडबंदन जो है मिल करके देश के अंदर सरकार बनाने जा रहा है आप देगे भी ये चार स्टेट के रिजल्ट आएगा तो पता चल जाएगा समाजवादी पार्टी नाराज तो नहीं न होगी कि समाजवादी पार्टी में तरह फिर कॉंग्रेस में आ गए तो कॉंग्रेस तो नाराज नहीं होगे में समाजवादी में चला गया था समाजवादी क्यों नाराज होगी भाई हमसे बात्चित करने के लिए धन्यवाद इमरान होगी वस्तनी यूपी के कदावट नेता है और फिर से कॉंग्रेस में शामिल हो गए है इस उम्मीद में कि आने वाले वक्त में मुहबत की दुकान में प्यार की भाशा बोलेंगे कैमरा परसन पंकच के साथ नीरच कुमार न्यूज एटिन इंडिया दिल्ले